Hello everyone, welcome to Magnet Brains Hindi. मेरा नाम है अवनीश त्रिपाठी। तो स्वागत है आपका फिर से Magnet Brains hindi के प्लेटफॉर्म पे। तो जो इंपॉर्टेंट प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस जो UP BOARD में पूछे गए हैं, हम भूगोल के सीरीज में कर रहे हैं, उसमें एक और महत्वपूर्ण चैप्टर के साथ आज हम उपस्थित हैं। एक और महत्वपूर्ण चैप्टर को देखेंगे कि कौन से महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण क्वेश्चन उसमें पूछे गए हैं जो आपकी परीक्षा की दृष्टि से बेहद इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो ये इस चीज को ध्यान में रखते हुए आज की हम कक्षा शुरू करेंगे। लेकिन एक इंपॉर्टेंट बात आप ध्यान रखिए स्टूडेंट्स, Magnet Brains hindi एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां कक्षा 6 से 12 तक के लिए बिल्कुल फ्री एजुकेशन आपको दिया जा रहा है। किसी तरह की का पेड सब्सक्रिप्शन नहीं लेना है, पेड पैकेज नहीं लेना है। ये Magnet Brains hindi की टीम है, इस टीम के साथ जुड़कर आप अपनी प्रिपरेशंस को बेहतरीन बना सकते हैं, आसान बना सकते हैं, चाहे आप किसी स्टेट बोर्ड से पढ़ाई कर रहे हो या आप सीबीएसई बोर्ड से पढ़ाई कर रहे हो। सारे concept wise videos, MCQs, previous year questions, जो भी इंपॉर्टेंट चीजें आपकी परीक्षा के लिए उपयोगी हैं, कंप्लीट पढ़ाई आपको कहां करवाई जाएगी, Magnet Brains hindi पर फ्री ऑफ कॉस्ट करवाई जाएगी। ठीक है, तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन थी जो आपको शेयर करनी थी, इसलिए आप ज्यादा से ज्यादा चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। अब देखिए, आज जो कक्षा 12 की सामाजिक विज्ञान भूगोल का जो इंपॉर्टेंट चैप्टर है, द्वितीयक क्रियाएं, secondary activities की जो बात की जाती है, उन secondary activities को लेकर जो क्वेश्चंस पूछे जाए हैं एग्जामिनेशन में, उसको देखेंगे। ठीक है, अब देखिए एक चीज तो आप ये ध्यान रखिए, मैंने पहले भी आपको बताया है कि जो अलग अलग एक्टिविटीज हैं, जैसे प्राथमिक क्रिया को बोलते हैं प्राइमरी एक्टिविटी, ठीक है, इस पर हमने चर्चा की थी, इसको आप एक बार फिर ध्यान रखिएगा। प्राइमरी एक्टिविटी, प्राइमरी एक्टिविटी मतलब प्राथमिक क्रियाएं, और जो द्वितीयक क्रियाएं वाला चैप्टर हम कर रहे हैं इसको बोलते हैं secondary activity, secondary activity, ठीक, सेकेंडरी एक्टिविटी। और एक होता है टर्सरी एक्टिविटी, जिसको तृतीय क्या तृतीय क्रिया कहते हैं, टर्सरी एक्टिविटी। अंग्रेजी में भी बताते चलता हूं, कुछ बच्चे अंग्रेजी माध्यम के भी रहते हैं, बाकी प्राथमिक, द्वितीयक और तृतीयक का समझते हैं। प्राइमरी जो है ये बेसिकली या मुख्यतः कृषि आधारित कार्यों को कहा जाता है, कृषि आधारित, ठीक है, कई बार इस पर चर्चा हुई है, फिर से हम इसको रिवाइज कर सकते हैं। ये कृषि आधारित है पूरी तरह, ठीक है ना, एग्रीकल्चर और एलाइड एक्टिविटीज जो होती हैं, कृषि यानी जो एग्रीकल्चर है और उससे संबंधित, यानी कि एग्रीकल्चर, इसके अलावा फार्मिंग है ना, एनिमल हस्बेंड्री, ये सारी चीजें इसमें आती हैं। secondary activities में क्या होता है, उत्पादन से संबंधित, यानी प्रोडक्शन, ठीक, यानी रॉ मटेरियल को फिनिश गुड्स में चेंज करना है। टर्सरी एक्टिविटीज का मतलब होता है जो सेवा से संबंधित है, सेवा क्षेत्र, यानी जैसे आप जानते हैं कि जो नौकरी की सैलरी क्लास जो नौकरियां होती हैं, जिसमें जैसे आप टे, टेलीकम्युनिकेशन, ट्रांसपोर्टेशन है ना, होटल मैनेजमेंट, ये सारी जो चीजें इसमें तनख्वाह के हिसाब से इन प्राइमरी और सेकेंडरी यानी कृषि आधारित एक्टिविटीज या प्राथमिक क्रियाएं, द्वितीयक क्रियाएं को सपोर्ट करने के लिए जो क्रियाएं रहती हैं, ये सेवा क्षेत्र टर्सरी एक्टिविटी में जाती हैं। तो मुख्यतः ये तीन विभाजन आपको ध्यान रखने हैं। इसके अलावा हमने प्राइमरी एक्टिविटीज का वाला जो चैप्टर है उसका इंपॉर्टेंट चीजें करनी है, आज secondary activities से संबंधित हम क्वेश्चंस कर रहे हैं। ठीक है, अगर ये क्लासिफिकेशन या ये वर्गीकरण आपको ध्यान में रहेगा स्टूडेंट्स, तो आप एग्जामिनेशन में बड़े आसानी से चीजों को समझ पाएंगे। अब जैसे यही आप क्वेश्चन देखिए कि निम्नलिखित में से कौन सा एक उद्योग, ये पूछा गया है 2020 में, अन्य उद्योगों के लिए कच्चे माल का उत्पादन करता है। आ रही बात समझ में? तो जो अन्य उत्पादों, अन्य उद्योगों के लिए कच्चे माल का उत्पादन करेगा उसको हम क्या कहेंगे? आधारभूत उद्योग कहेंगे, है ना। यानी ऐसा उद्योग जो पूरी तरह फिनिश गुड नहीं बना रहा है, बल्कि और उद्योगों के लिए छोटे छोटे रॉ मटेरियल्स बना रहा है, इनको हम क्या बोलेंगे? इनको हम बोलेंगे आधारभूत उद्योग। ग इसका बिल्कुल ठीक जवाब हो जाएगा। ठीक है, आगे देखते हैं थोड़ा सा, या इसको रहने देते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा स्थान सूती वस्त्र उद्योगों के लिए प्रसिद्ध है? अब इसमें से एक स्थान है मैनचेस्टर, पर्थ, पिट्सबर्ग, शिकागो। तो अब ये कुछ अमेरिका के हैं, पर्थ ऑस्ट्रेलिया का है, मैनचेस्टर आपको पता है ब्रिटेन में है। तो मैनचेस्टर जो है आपको मैंने बताया था और इतिहास के चैप्टर्स में भी हमने देखा है कि जब 18वीं शताब्दी में क्या हुआ था, इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन, औद्योगिक क्रांति इंग्लैंड में चल रही थी। उस औद्योगिक क्रांति के आ, के साथ साथ इन शहरों का तेजी से विकास हुआ सूती वस्त्रों के लिए, और उसमें जो मैनचेस्टर शहर था इसको कहा जाता है सूती वस्त्रों के लिए प्रमुख सबसे एरिया कहा जाता है। इसके अलावा भारत का मैनचेस्टर, एक और बहुत महत्वपूर्ण सवाल बनता है कि भारत का मैनचेस्टर, ठीक है, जहां पर क्या हुआ, जहां पर सूती वस्त्र उद्योग लगाए गए, क्या कहा जाता है उसको? अहमदाबाद। अहमदाबाद, अहमदाबाद और गांधीनगर के इलाके में क्या होता है, भारत का मैनचेस्टर रहता है, क्योंकि वहां पे सूती वस्त्र बहुत लगाए गए। इसके अलावा उत्तर प्रदेश, UP board का है तो उत्तर प्रदेश का मैनचेस्टर भी एक शहर को कहा जाता है, उत्तर प्रदेश का मैनचेस्टर, ठीक है। जैसे ये मैनचेस्टर कहाँ फेमस है, ये इंग्लैंड फेमस है, लेकिन भारत में मैनचेस्टर अहमदाबाद, और उत्तर प्रदेश का मैनचेस्टर किसको कहा जाता है, जल्दी कमेंट सेक्शन में बताइए। ये कहा जाता है कानपुर को, कानपुर को, ठीक है, ध्यान रखिएगा। कानपुर में भी चमड़े का और सूती उद्योगों का अच्छा उद्योग इंडस्ट्रियल बेल्ट है। तो भारत का मैनचेस्टर अहमदाबाद। अच्छा क्यों? क्योंकि यहां पर आ, सूती वस्त्रों का ज्यादा से ज्यादा उद्योग प्रचलित है या लगा हुआ है या यहां पर काम होता है। तो क्वेश्चन ये पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा स्थान सूती वस्त्र उद्योगों के लिए फेमस है, तो मैनचेस्टर इसमें आ जाएगा। पिट्सबर्ग तो लॉ उद्योगों के लिए है, बाकी अलग अलग शहर हैं, ठीक है। चलिए, तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्वेश्चन में पूछा गया है, ध्यान रखेंगे आप। अगला प्रश्न है कि कृषि पर आधारित उद्योग क्या है, इसको अंग्रेजी में बोलते हैं agro based industries. Agro based industries. मैं सारी चीजें आपको एक एक करके बताऊंगा जरूर कंसेप्ट वीडियोस में, अभी ये इंपॉर्टेंट जाना। एग्रो बेस्ड इंडस्ट्रीज क्या है, तो कुछ उदाहरण दीजिए। अब देखिए, किन्हीं दो कृषि आधारित उद्योगों का नाम बताइए, ऐसा भी पूछा जा सकता है, ठीक है। अब देखिए, आपको मैंने आपको पहले बताया है कि प्राइमरी एक्टिविटीज यानी प्राथमिक क्रियाएं, द्वितीयक क्रियाएं, तृतीयक क्रियाएं एक दूसरे से जुड़ी हुई हैं। मैं आपको उदाहरण से समझाता हूं। जैसे अगर आप टमाटर की खेती करते हैं तो टमाटर की खेती हो गई प्राथमिक क्रिया या प्राइमरी सेक्टर।
दूसरा होता है कि अगर उसी टमाटर को प्रोसेस करके आप सॉस बनाते हैं, ये हो गया सेकेंडरी एक्टिविटी। उस सॉस को आप फैक्ट्री से आपको ढो करके कहां ले जाना है, मार्केट तक ले जाना है, उसके लिए ट्रांसपोर्टेशन चाहिए। एक चार्टर्ड अकाउंटेंट होगा जो सारा हिसाब किताब लिखेगा। ये सारी ये एक्टिविटीज क्या है, ये टर्सरी एक्टिविटीज हैं या तृतीयक क्रियाएं हैं। वे उद्योग जो कृषि उत्पादन का प्रयोग कच्चे माल के रूप में करते हैं, कृषि पर आधारित उद्योग कहलाते हैं। बहुत सही बात है। तो जैसे अगर जो ऐसे उद्योग हैं जिनका रॉ मटेरियल कृषि पर आधारित है, जैसे कॉटन शर्ट बनाने की इंडस्ट्री, तो उनका रॉ मटेरियल कॉटन होगा, एग्रीकल्चर है। जूट का थैला बनाने वाली इंडस्ट्री, उसका रॉ मटेरियल जूट होगा, ठीक है जी। सॉस बनाने बनाने वाली फैक्ट्री, उसका रॉ मटेरियल टमाटर होगा। बिस्किट बनाने वाली इंडस्ट्री, उसका रॉ मटेरियल गेहूं होगा, है ना। तो जो भी ऐसी इंडस्ट्रीज हैं जिन जो अपने लिए रॉ मटेरियल कृषि से लेती हैं, एग्रीकल्चर से लेती हैं, उसको कहा जाता है बेसिकली क्या, उसको कहा जाता है एग्रो बेस्ड इंडस्ट्रीज। जैसे एग्जांपल के लिए सूती वस्त्र, पटसन, चीनी, वनस्पति घी, है ना। घी जो बनाएगी वो कहां से लेगी, वो दूध लेगी या दूध से फिर प्रोसेस करके, जैसे चॉकलेट की इंडस्ट्रीज है, ये सारी चीजें मुख्य कृषि आधारित उद्योग है ना। तो ये कृषि आधारित उद्योगों की बात की गई है, यानी those industries which use their raw materials from the agricultural sector is called the agro based industries. वो उद्योग जो कृषि उत्पादन का प्रयोग कच्चे माल के रूप में करते हैं, कृषि पर आधारित उद्योग कहलाते हैं, या उनको हम एग्रो बेस्ड इंडस्ट्रीज भी कहते हैं। ठीक है जी, चलिए ग्रेट। ये क्वेश्चन ये पूछा गया है, महत्वपूर्ण, ध्यान रखेंगे। कुटीर उद्योग को परिभाषित कीजिए, है ना। कुटीर उद्योग क्या है, है ना, कॉटेज इंडस्ट्रीज। तो घर से किए जाने वाले छोटे पैमाने के उद्योग कुटीर उद्योग कहलाते हैं। ये विनिर्माण की सबसे छोटी इकाई होते हैं, बहुत महत्वपूर्ण है और आ, इसकी बहुत चर्चा की जाती है। जब 1946 में इंडस्ट्रियल पॉलिसी आई भारत में, तब भी इस कुटीर उद्योग की बहुत बात की गई। जब 1956 में न्यू इंडस्ट्रियल पॉलिसी आई तो भी बहुत बात की गई कॉटेज इंडस्ट्रीज को, कि छोटे छोटे जो उद्योग हैं और एक्चुअली में जो एक्सप्लॉइटेशन हुआ, हमने देखा था आ, आ, हमारे आज़ादी से पहले जो हमारा इकोनॉमी बेस मॉडल था, इकोनॉमी जो मॉडल था वो कुटीर उद्योगों पर बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट था। गांव में छोटे छोटे काम लोग करते थे और क्या किया गया, रॉ मटेरियल को जब एक्सपोर्ट किया जाने लगा बाहर की तरफ और वहां से फिनिश गुड यहां आने लगा, तो लोगों के छोटे छोटे अपने काम बंद हो गए। और इसलिए बार बार ये कहा जाता है कि MSME, micro small and medium enterprises, इसकी बात की जाती है ना, यानी सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्योगों को बढ़ावा दिया जाए, है ना, उसमें कुटीर उद्योगों की सूक्ष्म उद्योग में बात की जाती है। यानी जो घर से छोटी पूंजी लगाकर छोटे छोटे इंडस्ट्रीज चलाए जाते हैं, जैसे मान लीजिए धागा काटने वाला काम कोई कर रहा है, या आ, कुछ कंपनी कंपनी है वो कह रही है कि हम आपको पचास शर्ट देंगे, उन शर्ट की सिलाई करके आपको देनी है, है ना, हैंडीक्राफ्ट का काम। तो ये सारी चीजें कुटीर उद्योग में आती हैं। जैसे एक बहुत अच्छा उत्तर प्रदेश के विद्यार्थी जरूर ध्यान रखेंगे, ओडीओपी, वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट, ये सेंट्रल लेवल पर भी एक पॉलिसी चलती है और उत्तर प्रदेश में बहुत चलता है, एक जिला एक उत्पाद। अब इसमें क्या है, जो वहां की छोटी छोटी कारीगरी है किसी किसी जगहों की, जैसे आप देख सकते हैं बुनकर, बनारस के बुनकर कितने फेमस हैं, वो घर में बुनकरी करते हैं, बनारसी साड़ियों को बनाते हैं। वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट में किसी डिस्ट्रिक्ट में डलिया बनाया जाता है, किसी डिस्ट्रिक्ट में लकड़ी के खिलौने बनाए जाते हैं। तो इस तरह की छोटी छोटी चीजें जो बनाकर जीविकोपार्जन करते हैं उसको बढ़ावा देने के लिए कुटीर उद्योग रहते हैं। तो इससे क्या होता है, बहुत लो लेवल पर छोटे छोटे प्रोडक्शन से लोगों की इनकम बढ़ाई जाती है। सो ये कॉटेज इंडस्ट्रीज या कुटीर उद्योग इन्हीं को कहा जाता है। ये क्वेश्चन पूछा गया है और ये बहुत ही रिलेवेंट और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कभी भी पूछा जा सकता है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। अब अगला प्रश्न पूछा गया है एग्जाम में कि संयुक्त राज्य अमेरिका के प्रमुख लौह इस्पात, आयरन ओर की जो बात की जा रही है, और आ, हाँ आयरन एंड स्टील की बात की जा रही है ना, उद्योग केंद्रों का विवरण दीजिए, यानी कहां कहां ये आयरन एंड स्टील इंडस्ट्री ज्यादा जो है लगे हुए हैं या दिखाई पड़ते हैं। ये क्वेश्चन पूछा गया है, ये आपको भारत के संदर्भ में भी पूछ सकता है, तो आपको जमशेदपुर और ये सारे राउरकेला ये सारी चीजें आपको बतानी पड़ेंगी, पर ये क्वेश्चन पूछा गया है अमेरिका के संदर्भ में एग्जाम में। तो अमेरिका के अलग अलग Geography के हिसाब से अगर आप देखें तो एक उत्तरी एपलेशियन प्रदेश है, ये संयुक्त राज्य अमेरिका का सबसे बड़ा तथा महत्वपूर्ण लोहा इस्पात उत्पादन क्षेत्र है। यह क्षेत्र एक पेंसिल्वेनिया स्टेट है वहां पर, ठीक ना, बहुत महत्वपूर्ण है। पेंसिल्वेनिया से लेकर पूर्वी ओहियो राज्य तक विस्तृत है। इस प्रदेश के दो प्रमुख इस्पात प्रदेश निम्नलिखित हैं। इस्पात स्टील को बोलते हैं ना, पिट्सबर्ग यंगस्टाउन प्रदेश, ये बहुत महत्वपूर्ण है। तो यह विश्व तथा संयुक्त राज्य अमेरिका का सबसे बड़ा इस्पात उत्पादक क्षेत्र माना जाता है। ये ये जगह आपको ध्यान रखने होंगे, पिट्सबर्ग यंगस्टाउन। यहां संयुक्त राज्य का लगभग 35 परसेंट लोहा और इस्पात तैयार किया जाता है। तो एक तो सबसे प्रमुख किया जाएगा पिट्सबर्ग यंगस्टाउन प्रदेश, ठीक है, पिट्सबर्ग यंगस्टाउन ध्यान रखेंगे। एक तो ये जगह है, ठीक है। इन जगहों को आपको बार बार रिवाइज करना पड़ेगा, पढ़ना पड़ेगा। थोड़ा मैप लेकर भी बैठिए, मैप प्रैक्टिस तो अलग से कराऊंगा ही मैं, लेकिन आप भी मैप लेकर देखें और उसको जरूर खोजने की कोशिश करें कि कहाँ है और मिनरल वाइज कैसा डिस्ट्रीब्यूशन किया गया है। तो पिट्सबर्ग यंगस्टाउन प्रदेश एक ये आयरन एंड ओर के लिए इंपॉर्टेंट है। इस क्षेत्र का विस्तार ओहियो, मैनगहेला तथा अलायधेनी नदियों की घाटियों में है। यहाँ के सभी इस्पात केंद्र पिट्सबर्ग से पैंसठ किलोमीटर के आंतरिक क्षेत्रों में स्थित है। तो एक तो पिट्सबर्ग और एक जहां पर चार पार लेक, चार पांच लेक एक साथ अमेरिका में है, जिसमें लेक सुपीरियर और ये सारी चीजें आती हैं, वहां के क्षेत्र के आसपास भी ये बहुत पाई जाती हैं। इस क्षेत्र के प्रमुख इस्पात केंद्र Pittsburgh, Ashland, Middletown, Ironton, Eatonton, Warren, Portsmouth तथा जोन्सटाउन आदि हैं। हालांकि इसमें से दो या तीन नाम भी अगर आप याद रख के एग्जाम में लिख देते हैं तो आपका काम हो जाएगा, ठीक है। एक तो आपको पता होना चाहिए कि पिट्सबर्ग यंगस्टाउन का जो एरिया है वो, और ये छोटे छोटे शहरों को आप लिख सकते हैं। दूसरा विशाल झीलों का प्रदेश, जैसा अभी को मैंने आपको मैंने बताया कि वहां पर क्या है, तीन चार एक ही साथ सारे लेक्स हैं। संयुक्त राज्य अमेरिका की महान झीलों के, है ना, ग्रेट लेक्स जिनको कहते हैं, ग्रेट लेक्स ऑफ यूएसए, तो महान झीलों के तट पर लौह इस्पात उद्योग स्थापित हो गया है। जो क्योंकि देखो ये केवल लेक कहने के लिए नहीं है, वो नदियों जैसे बड़े बड़े उनके एरियाज हैं, उनका ड्रेनेज सिस्टम है, वहां से जहाज निकल के समुद्र में चले जाते हैं, तो इस तरह के सिस्टम है, इसलिए वो इंडस्ट्रीज वहां पर हैं।
अच्छा, आप कहां का है ये? ईरी मिशिगन, ये भी लेक सुपीरियर, ठीक है, इनके सहारे के विस्तृत है। तो जो ये लेक आप देख रहे हैं, ईरी झील, मिशिगन, सुपीरियर, मैप में जरूर देखिए कौन सा झील कहां पर है, इनके सहारे विस्तृत हैं। इस क्षेत्र को सुपीरियर झील क्षेत्र से लौह अयस्क तथा कोयला उत्तरी अपलेशियन क्षेत्रों से प्राप्त होता है। ठीक, इस क्षेत्र में लोहा इस्पात उद्योग के प्रमुख केंद्र शिकागो, ध्यान रखेंगे, Chicago, Duluth, Superior, Lorain, Warren, Detroit. Detroit बहुत महत्वपूर्ण जगह है, ये डेट्राइट बहुत इंपॉर्टेंट है। डेट्राइट में लोहा और ये उत्तर प्रदेश पीसीएस और अलग अलग स्टेट के पीसीएस में भी पूछा जाता है। Gary, Buffalo, Erie, Toledo, Queensland, Milwaukee, Saint Louis आदि, ये सारे स्टेट ऐसे जगह, सॉरी ये सारे ऐसे शहर हैं जहां पर लौह इस्पात या कि आयरन एंड स्टील इंडस्ट्रीज पाई जाती हैं। शिकागो एवं गैरी में विश्व के दो बड़े लोहा इस्पात के कारखाने स्थापित किए गए हैं। तो शिकागो और गैरी ये दो ध्यान रखिएगा, एक डेट्राइट, कम से कम ये तीन आपको ध्यान रखना है। लेक सुपीरियर, ईरी, मिशिगन, ये ध्यान रखने हैं, ठीक है, दो तीन, यानी कि एक तो आपको यंगस्टाउन और पिट्सबर्ग ध्यान रखना है, एक लेक सुपीरियर, ईरी, मिशिगन जो जो झीलें हैं, इन झीलों के आसपास, वहां पे डेट्रॉइट, शिकागो और ये गैरी, ये दो तीन आपको शहर आपको ध्यान रखने हैं, ठीक है ना। तो ध्यान रखिएगा, एक यंगस्टाउन, ठीक है, इसके अलावा शिकागो, ठीक है, गैरी, इसके अलावा लेक सुपीरियर, अंग्रेजी में भी लिख देता हूं, लेक सुपीरियर, इसके अलावा एक मिशिगन लेक है वहां, ठीक है, इसके अलावा डेट्रॉइट, इस शहर को भी ध्यान रखेंगे। तो कुछ महत्वपूर्ण जगह है जिनको आपको ध्यान रखना है अमेरिका के परिप्रेक्ष्य में, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। हाँ, मध्य अटलांटिक तटीय प्रदेश, आपको पता है कि अटलांटिक सागर भी पड़ता है अमेरिका को छूते हुए। तो संयुक्त राज्य में अटलांटिक सागर के तटीय भागों में तट के सहारे इस्पात केंद्र स्थापित हो गए हैं। एक तरफ पैसिफिक रहता है, एक तरफ अटलांटिक रहता है, ठीक है ना। तो जो अटलांटिक के सहारे वाला इलाके हैं वहां पर ये इस्पात और लोहे के केंद्र आ गए हैं। यहाँ के प्रमुख इस्पात केंद्र बॉस्टन से लेकर वाशिंगटन तक विस्तृत है, है ना। तो जो यूरोप, अफ्रीका और अमेरिका के बीच में अटलांटिक है, अटलांटिक ओशन बहता है, तो उस जैसे अगर आप देखना चाहें इस मैप में भी, तो अगर आप रफली ड्रॉ करें, जैसे मान लीजिए ये कुछ इस तरह आपका नॉर्थ अमेरिका हो जाता है, यहाँ नीचे साउथ अमेरिका, दक्षिणी अमेरिका है, ये उत्तरी अमेरिका है, यहाँ पर यहाँ तक ये पूरा यूरोप वाला मामला चलता है, ये ग्रीनलैंड वगैरह एरिया है, यहाँ अफ्रीका रहता है, है ना। तो अब इस बीच में इधर फिर एशिया रहता है, इस बीच में ये जो ये जो बह रहा है, ये जो बह रहा है, ये क्या है? ये अटलांटिक ओशियन है, अटलांटिक महासागर है। इसके सहारे जो शहर हैं उन शहरों में ये लौह और इस्पात है, इधर पैसिफिक रहता है। तो इन इन लौह और इस्पात क्या है, बहुत तेजी से विकसित हुए हैं और उसमें बॉस्टन से वाशिंगटन तक खास करके विस्तृत हुए हैं। इस प्रदेश के प्रमुख लोहा इस्पात केंद्र यहां देखिए, New York, Steelton, Morrisville, Spruce Point, Worcester, Waterbury, Waltham, Baltimore, Harrisburg, Trenton, हाँ, फिलाडेल्फिया। तो पेंसिल्वेनिया एक स्टेट है और फिलाडेल्फिया जो जगह है, ये दो बहुत महत्वपूर्ण जगह है। तो फिलाडेल्फिया ये जो है न्यूयॉर्क है, यहाँ पर आयरन स्टील तेजी से डेवलप हुए इंडस्ट्रीज हैं। ध्यान रखिएगा ये सारे अटलांटिक ओशन की तरफ से हैं और शिकागो वगैरह दूसरी तरफ है। बर्गिम हाँ बर्मिंघम प्रदेश, लोहा इस्पात का यह प्रदेश अपलेशियन पर्वतीय क्षेत्र के दक्षिण में अलाबामा राज्य में फैला हुआ है। इस क्षेत्र को लोहा इस्पात उद्योग के लिए सभी भौगोलिक सुविधाएं उपलब्ध हैं। बर्मिंघम, फ्लोरेंस, सांटानुगा और वर्जीनिया यहाँ के प्रमुख इस्पात उत्पादक केंद्र हैं। ठीक है, इंपॉर्टेंट ये सारी चीजें आप शहरों को देख सकते हैं। इसमें से पांच सात शहर भी अगर आप निकाल लेंगे या स्टेट्स भी ध्यान रखेंगे अगर, तो आपका एग्जामिनेशन में काम चल जाएगा। ऐसे ही भारत की, अब आपको अंदाजा लगाना है कि इस तरह से क्वेश्चन फ्रेम हो सकता है। भारत के परिप्रेक्ष्य में भी इस तरह के क्वेश्चन आ सकते हैं कि भारत में लौह और इस्पात जो इंडस्ट्रीज है उनको बताइए, तो जमशेदपुर, राउरकेला है ना, ये सारी जो जगह हैं। और इसके अलावा आप फाइंड आउट करिए क्या क्या है, मैप में जरूर वर्क करिए। सेल्फ स्टडी बहुत जरूरी है, हम तो आपको सारी चीजें कराएंगे, don't worry. मैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करा रहा हूं। आगे देखते हैं, विश्व में सूती वस्त्र उद्योग के स्थानीकरण को प्रभावित करने वाले कारकों की विवेचना कीजिए तथा सूती वस्त्र उत्पादन के प्रमुख क्षेत्रों को बताइए। इसका क्वेश्चन ये है कि स्थानीकरण मतलब क्या होता है। इसका क्वेश्चन ये है कि सूती वस्त्र का उद्योग, चाहे सूती वस्त्र का उत्पादन या सूती वस्त्र के लिए कैसे अनुकूल परिस्थिति बनाई जाएगी कि उस जगह पर सूती वस्त्रों का निर्माण किया जा सके। तो सूती वस्त्र उद्योग के स्थानीकरण को प्रभावित करने वाले जो कारक हैं उसमें निम्नलिखित कारक हैं। एक तो जलवायु सबसे महत्वपूर्ण बात है भाई, जलवायु तो इंपॉर्टेंट है ही है कि वहां का मौसम कैसा है, मिट्टी कैसे है, आपको पता है ब्लैक सॉइल बहुत इंपॉर्टेंट है सूती के लिए। इस उद्योग के लिए आर्द्रता प्रधान है, ह्यूमिडिटी, जलवायु उपयुक्त होती है। आपको पता है कि फ्रॉस्ट फ्री हंड्रेड डेज चाहिए, यानी बिना जिसको कहते हैं ना कि बिना किसी जिसको कहते हैं शीत के, है ना, शीत या ज्यादा पानी के सौ दिन चाहिए होते हैं, तो ऐसी जलवायु होनी चाहिए। तो ये ह्यूमिडिटी इंपॉर्टेंट है। जलवायु उपयुक्त होती है क्योंकि इस जलवायु में धागा टूटता नहीं है, इसलिए विश्व के समुद्र तटीय क्षेत्रों पर यह उद्योग अधिक विकसित हुआ है। तो आर्द्रता इंपॉर्टेंट है, ह्यूमिडिटी इंपॉर्टेंट है, इसलिए जो समुद्री क्षेत्र है इनके किनारे इनको क्या किया गया है, ये इंडस्ट्री ज्यादा विकसित हुई है। आप अहमदाबाद को ही देख लीजिए, है ना, गुजरात क्या है, गुजरात एक कोस्टल स्टेट है, मुंबई में भी है। कच्चा माल, रॉ मटेरियल तो बहुत जरूरी है। सूती वस्त्र उत्पादन के लिए पर्याप्त मात्रा में कपास उपलब्ध होना चाहिए। अब देखिए ये जो इंडस्ट्रीज है ना, इंडस्ट्रीज की बात हो रही है और कॉटन की, कॉटन के प्रोडक्शन की बात हो रही है। तो इंडस्ट्रीज वहां रहेंगी जहां पर ह्यूमिडिटी ठीक हो। ह्यूमिडिटी इंपॉर्टेंट है, ह्यूमिडिटी नहीं ठीक होगा तो धागा ठीक से नहीं टूटेगा और कपड़ा अच्छा नहीं बनेगा। दूसरा, ऐसी जगह इंडस्ट्रीज रहेंगी जहां पर कच्चा माल यानी कि कॉटन मिलता रहे। अब पता लगा कि आप उत्तर प्रदेश में कॉटन इंडस्ट्रीज ज्यादा लगा रहे हैं, लेकिन उत्तर प्रदेश में ज्यादा कॉटन का उत्पादन आप कर नहीं सकते हैं क्योंकि यहां पर कॉटन का प्रोडक्शन इतना हैवी हो नहीं पाएगा। तो सूती वस्त्र उत्पादन के लिए पर्याप्त मात्रा में कपास उपलब्ध होना चाहिए, चाहे इसका आयात किया जाए। एक तो इंपॉर्टेंट ये है।
विश्व में भारत, देखिए इंपॉर्टेंट है, संयुक्त राज्य अमेरिका, और इसलिए जो उपनिवेश बना था, भारत को जो गुलाम बनाया गया था, उसमें कॉटन का बहुत इंपॉर्टेंट रोल था। मसाले, कॉटन, ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि कॉटन वहां 18वीं शताब्दी में क्या हो रहा था, 18वीं 19वीं शताब्दी में तेजी से इंग्लैंड में औद्योगिक क्रांति चल रही थी। उस औद्योगिक क्रांति को सपोर्ट करने के लिए ज्यादा से ज्यादा कच्चा माल कॉटन चाहिए हुआ था, और क्योंकि भारत से कॉटन ले जाया जा सकता था इसलिए भारत में बहुत शोषण किया गया। इसी के आसपास 1860 के आसपास अमेरिका में गृह युद्ध हो गया, तो अमेरिका से जो कॉटन ब्रिटेन जाया करता था वो भी जाना बंद हो गया, तो फिर भारत से तेजी से कॉटन ले जाया जाने लगा। तो भारत शुरू से ही कॉटन बेस्ड इंडस्ट्रीज के लिए एक इंपॉर्टेंट फीडर रहा है। तो भारत, संयुक्त राज्य अमेरिका, पाकिस्तान, मिस्र कपास उत्पादन के महत्वपूर्ण है। अतः इन देशों में सूती वस्त्र उद्योग ने अधिक प्रगति की है, जबकि जापान, ग्रेट ब्रिटेन देशों को कपास का अन्य देशों से आयात करना पड़ता है। इंपॉर्टेंट बात है, उनको इंपोर्ट करके क्या करना पड़ता है, वस्त्र बनाने पड़ते हैं। इसलिए उन्होंने समुद्री मार्गों का बहुत इस्तेमाल किया और जहां जहां से कॉटन को इंपोर्ट कर सकते थे इन देशों ने किया भी है। <clears throat> शक्ति के साधन, इस उद्योग के लिए शक्ति मतलब पावर, पावर मतलब बिजली। जब तक आपके पास बिजली नहीं है, पानी नहीं है, तो आप इंडस्ट्रीज, तो कॉटन तो क्या कोई भी इंडस्ट्रीज नहीं चला पाएंगे, है ना। तो इस उद्योग के लिए जल विद्युत जैसा सस्ता ऊर्जा साधन उपलब्ध होना चाहिए, अन्यथा कोयला, खनिज तेल आदि के उत्पादन और आयात से उद्योग चलाया जाता है। विश्व के अधिकांश सूती वस्त्र उत्पादक देशों में जल विद्युत का विकास किया जाता है। हाइडल जो प्रोडक्ट हैं, हाइडल पावर प्रोडक्ट जो है, यानी जल से जो टरबाइन घुमा के और बिजली उत्पादन की जाती है, ऐसे सस्ते स्रोतों स्रोत होने चाहिए, वरना कोयला वगैरह से तो महंगा पड़ता है। जल से क्या होता है, पानी टरबाइन को नचाता है और टरबाइन घूम के, तो जहां पानी उपलब्ध रहेगा वहीं ये परियोजना लग सकती है। तो वाटर की अवेलेबिलिटी तो अपने आप इंपॉर्टेंट हो जाती है। तो ये इंपॉर्टेंट वो फैक्टर्स हैं जो कॉटन इंडस्ट्रीज को लगाए जाने के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। इसके अलावा चीप लेबर जिसको कहते हैं, सस्ते श्रमिक। अब देखिए, आपको ना आंसर फ्रेम करने आना चाहिए, एग्जामिनेशन में बहुत इंपॉर्टेंट है। कुछ चीजें ऐसी होती हैं जो इनकॉमन होती हैं। जैसे मान लीजिए अगर मैं क्वेश्चन कॉटन इंडस्ट्रीज के जगह पर अगर आयरन इंडस्ट्रीज भी रख देता, लौह इस्पात उद्योग भी रख देता, तो भी ये पॉइंट, जलवायु वाला पॉइंट, जलवायु वाला तो फिर भी नहीं, लेकिन ये पॉइंट, इसके अलावा वहां पर ट्रांसपोर्टेशन, वहां पर बिजली, ये सारा तो आप रख ही सकते हैं, शक्ति वाला पॉइंट तो रख ही सकते हैं। अब कहीं भी इंडस्ट्री चलाने हैं तो आपको चीप लेबर चाहिए, बहुत महंगे अगर लेबर होंगे या लेबर की सप्लाई ही ठीक नहीं होगी तो आप कैसे इंडस्ट्री चलाएंगे। तो सस्ते कुशल यानी स्किल्ड लेबर, ये भी एक इंपॉर्टेंट है, केवल सस्ते नहीं स्किल्ड भी होने चाहिए। और परिश्रमी श्रमिक उद्योग की प्रगति में सहायक होते हैं। अतः जापान, ब्रिटेन, भारत, संयुक्त राज्य अमेरिका में यह सुविधा सुगमता से उपलब्ध हो जाती है। जाहिर सी बात है, अब जैसे जापान में बहुत लेबर नहीं है लेकिन स्किल्ड लेबर है, उनके पास टेक्नोलॉजी हाई है, वो आराम से चीजों को कर सकते हैं। अमेरिका में भी पॉपुलेशन ठीक ठाक है, स्किल्ड भी है। चाइना और भारत जैसे देशों में लोग ज्यादा हैं, भले स्किल्ड कम हो, तो ये चीजें आराम से हो जाती हैं। इसके अलावा कोई भी इंडस्ट्रीज के लिए इंपॉर्टेंट क्या है कि पर्याप्त मांग या बाजार। जब तक मार्केट नहीं होगा, जब तक क्या नहीं होगा, जब तक डिमांड नहीं होगी चीजों की, तो सप्लाई करके आप करेंगे क्या। और फिर मैं एग्जांपल आपको दूंगा कि जब इंग्लैंड ने कब्जा किया भारत पर या उपनिवेश काल चल रहा था, तो उसमें हुआ क्या कि इंडिया से दोहरा लाभ वो ले रहा था। एक तरफ तो यहाँ का cotton as a raw material वो कहाँ ले जा रहा था, इंग्लैंड ले जा रहा था, और फिनिश गुड को वो भारत लेकर आता था ताकि यहाँ के लोग उनके लिए एक मार्केट का जरिया बन सके, यहाँ के लोग उसको खरीद सकें। आज भी भारत दुनिया के अलग अलग देशों से ट्रेड करता है और लोग करते हैं इंटरेस्टिंगली, क्यों? क्योंकि we have a good population, हमारी जनसंख्या ज्यादा है। जनसंख्या जब ज्यादा है तो हम किसी भी देश के लिए एक मार्केट का चीज बन जाए। चाइना की चीजें लगातार इंडिया में आ रही हैं, क्यों आ रही है? क्योंकि हम मार्केट के तौर पर इस्तेमाल किए जा सकते हैं, हमारे पास मांग ज्यादा है चीजों की। तो उष्ण जलवायु एवं अधिक जनसंख्या वाले देशों में सूती वस्त्र का विस्तृत बाजार उपलब्ध है। अब देखो, बहुत ठंडे देशों में सूती वस्त्र नहीं चलेगा, है ना, थोड़ा सा उष्ण जलवायु वाले चीज, क्योंकि सूती गर्मियों में ज्यादा इस्तेमाल किया जाता है। वर्तमान समय में इस क्षेत्र में प्रतिस्पर्धा अधिक है, अतः सस्ता और उत्तम किस्म के कपड़ा उत्पादक देश में इससे अधिक सफल हो जाते हैं। तो जाहिर सी बात है। इसके अलावा और क्या चीजें होनी चाहिए? सस्ता यातायात, यानी कि चीप ट्रांसपोर्टेशन। अब ऐसा ना हो कि कॉटन को इंडस्ट्री तक पहुंचाना है और ट्रांसपोर्टेशन का कोई उपाय ही नहीं है, तो दिक्कत है। उत्पादन हेतु कच्चा माल एवं अन्य सामान लाने तथा तैयार माल को बाजार तक पहुंचाने के लिए सुलभ और सस्ता यातायात इस उद्योग की प्रगति में सहायक होता है। तो ये इंपॉर्टेंट है, बिल्कुल ध्यान रखना है आपको, ठीक है। चलिए, तो ये कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न थे इस चैप्टर से रिलेटेड जो आपके परीक्षा में पूछे गए हैं। आपको इन्हीं से संबंधित और प्रश्नों की तैयारी ठीक से करनी है। मैं कॉन्सेप्ट वाइज वीडियो हर चैप्टर कराऊंगा, लेकिन ये क्वेश्चंस आपको दिखाने जरूरी थे कि द्वितीय क्षेत्र से कैसे कैसे क्वेश्चन पूछे गए हैं, खास करके उत्पादन और प्रोडक्शन से संबंधित ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, ठीक है। तो अगली वीडियो में मैं अलग चैप्टर के साथ आपको बताऊंगा, ठीक है, कि आगे के चैप्टर्स में और क्या पूछे गए हैं। तब तक आप इन चीजों को जरूर रिवाइज करिए, ठीक है। आपको पता है कि Magnet Brains hindi पर 100% मुफ्त शिक्षा दी जा रही है कक्षा 6 से 12 तक के लिए। चाहे आप किसी भी स्टेट बोर्ड से, UP board, Bihar board, Rajasthan board, किसी भी बोर्ड से पढ़ाई कर रहे हो, आपको सारी चीजें निःशुल्क प्रोवाइड की जा रही है, ठीक है। बस आपको करना क्या है, चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करिए। कोई कंफ्यूजन या क्वेश्चन हो तो उसको कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए ताकि हम उसको भी ले सकें, ठीक है। तो अगले वीडियो में मिलेंगे अलग चैप्टर के साथ, तब तक अपना बहुत ध्यान रखिए। Take care, good bye.